अगर आप स्री रादक क्रिशिंजी के भक्त हैं तो ब्रिंदावन के बारे में आवश्य ही जानते होंगे ब्रिंदावन का नाम ब्रिंदादेवी के नाम से ही पढ़ा था क्या आप जानते हैं कि ब्रेज में स्री ब्रेंदा देवी का निजी निवास स्थान कहां इस्थित है तो चलिए ब्रेज यात्रा के आज के एपिसोड में आपको स्री ब्रेंदा देवी के निजी धाम के दर्शन करा रहे हैं यह स्थान स्री क्रेशिंजी के गाउन नंदगाउं से लगवक डेड़ मेल की दूरी पर इस्तित है जो की करीब धाई एकड़ छेतर में फैला हुआ है जिसमें व्रिंदा कुंड, व्रिंदा दिवी मंदिर और गुप्त कुंड है गुप्त कुंड के विशे में यहां के पुजारी स्री भगवत प्रशाद बर्शिष्ट बताते हैं कि यह स्री क्रेशिंजी की नित्य अश्टयाम लीला इस्तली है मानिता है कि दिन के पहले पहर में प्रिया प्रितम सकीयों के साथ यहां नित्य लीला करते हैं नंदगाओं में यह इस्थान लगवक बिलुप्त होने के कागार पर था। उन दिनों मंदिर के पुजारी रहे बाबा मादवदास ने इस इस्थान का सन्नच्छन किया और बाद में इसकौन के कुछ भक्तों ने मंदिर का जिर्णो द्वार कराया। वर्तमान में ब्रेज्टीरत विकाज परसद के द्वारा इस इस्थान को भव्वय और सुन्दर स्वरूप प्रदान किया गया है। आईए अब आपको यहां के पुजारी जी से मिलवाते हैं और मंदिर के अन्य हिस्सों के भी दर्शन कराते हैं। जहां बंदर के अन्दर आचोके हैं हम जो ब्रिंदा देवी का जो भुखय स्थान है जहां आपको दर्शन होते हैं। जी आपको बताएंगे कि किस तरह से ब्रिंदा देवी जो है उनका क्या महत्त्व है। आईये। जो आज बिंदावन है भ्रणदावन भगवान श्री कृ्ष्ण जब ये भूमी पह अया व्रेज भूमी पह तो वो पूरा जंगल चृब्यू इसका तुलसी देवी का, इसलिए उसका नाम पढ़ा ब्रंदा बन और जहां बैठें ये हैं नेज़ ब्रंदावन, मने ब्रंदा देवी का रेजिदेंस, ब्रंदा देवी यहां रहती थी, जैसे नंद गाउं में कृष्ण बलराम का घर है, बर्साना में स्री राधरानी का घ और यहां ब्रन्दादेवि रहती थी एसां गृष में लखा है कि नंदगाम से पस्चं दिसामें 1.5 मी दूर श्री ब्रन्दादेवी ब veg मान मूद तो अभी भी हम ना पेंगे टो नंदगाम से इस्टान वृष डीड में दूर है तो इस नाम से इस मतलब घृष करेक्ट है कि नंदगाव में किष्ण बल्राम रहे और ब्रंदा कुण में स्री ब्रंदा देवी रहे हमारे ब्रिज में ऐसी मानता है कि आज भी 24 घंटे में राधा कृष्ण की प्रतक्षी लीलाएं होती है और होती रहेंगी कोई भी युग हो सत्युग द्वापर त्रेता कल्यो कोई कि यह हमारे राधा शाम संदर सदई ब्रिज में ब्राजमान रहते हैं उनकी प्रतिज्या भी है कि ब्रंदावन अमना परित्यज्यव पाद मेकमना गच्छती ब्रंदावन को छोड़ करके पाद माने एक पैर भी में बाहर नहीं रखूंगा हमेसा ब्रिज में रहूंगा तो हम ब्रजवाशियों के तो यही मानिता है कि हमारे राधा शाम संदर सदीब ब्रिज में रहते हैं और उनकी निला भी चलती रहती है 24 गंटे में तो राधा कृष्ण का प्रतम में लन जो है यहीं होता है ऐसा क्रंथों में लिखा है यह जो आपके पीछे ब्रंदा कुं गुप्त माने सेक्रेट तो राधा कृष्ण का सुबह साथ बजे से साड़े आठ बजे तक यहां प्रतक्ष मिलन होता है कृष्ण का नाम कुंज बिहारी है ना तो कुंजों में बिहार करने से कृष्ण का नाम पड़ा कुंज बिहारी तो वो कुंज कौन बनाती है श्री निकुंज श्थल है फिर उसमें ऐश्ट जो लीप से ऐश्ट जो पंक्षडी हैं कमल के उसमें लल्ता विशाखा चित्रा तुम्विद्या शुलेवी रंगवी चंपकलता हिंदू लेखा ये ऐश्ट मुक्षण कोपियां है फिर मंजरीय Yes, फिर उपमंजरियां सहस्त्र सहस्त्र लाखों करोड़ों गोपियां आकरके यहां प्रातर सुबह 7 से 9.30 बजे तक राधा कृष्ण का निकुंज मिलन कराती है। ऐसा सास्त्रों में लिखा है। फिर यहां से कृष्ण चले जाते हैं गाय चराने के लिए साड़े आठ बजे और राधा रानी सूर्व पूजा के लिए चली जाती हैं। भरना कला एक गाम है ब्रज में वहीं सूर्व कुंड है। फिर इसके बाद दूसरा जो मिलन होता है बारहर बजे दिन के वो होता है राधा कुंड में राधा श्याम संदर का जो निकुंज मिलन होता है। तीसरा मिलन होता है राधा कुंद मंदिर ब्रंदावन में संध्या के समय, चोथा होता है सेबा कुंज और निधिवन में ये पांच हो जाते हैं, फिर छटमा होता है भांडीर बन में यमना के उसपार, साथमा होता है कामे बन में जो राजस्तान में है, और आठम होता नंदगाम बरसाने के बीच में संकेत बने एक गाउं है ऐसे करके आठ जगे आज भी हमारे राधा शाम संदर प्रितक की रूप से मिलते हैं ऐसी हमारी मानता है तो यह जो कुंड है यह प्राचिन काल से अभी किसी ने खरीद के नहीं मना है ना इसको कोई बेच सकता है ना खरी सकता है यह आदि काल से चले आ रहे हैं यह ब्रंदा देवी का निज निवास स्थान है यहीं जो है हम जो हमारे बंस परमपरासी हैं सेवा में हैं हम और यहां नमो नमो ब्रंदे महरानी 56 भोग 36 ब्यंजन बिन तुलसापरु एक नमानी हम कितना भी भोग बना के भगवान के सामने रख दें और उसमें तुलसी दल नहीं देंगे तो भगवान उसको ग्रहण नहीं करते हैं ऐसी मानिता है भोग में तुलसी, कंठ में तुलसी का माला, जाप में तुलसी की माला और घर में तो हम सब वैशनब लोग, हम हिंदू लोग सभी अपने घर में तुलसी का विर्बा रखते हैं तो हमारी तुलसी का बहुत मैत है हमारे जीवन में क्योंकि बिना टुल्शी के हम प्रज में नहीं आ सकते हैं, बिना इंदा की किरपा के विभर्जबाश सकते हैं, बिना बिनद्दादेवी की किर आ के पृष्ण की भट्ति में प्रविष नहीं कर सकते हैं। यह जो हमारा सेवा विग्रह है, इधर जो आप देख रहे हैं, दोनों कृष्णबर्राम के भाव में हम सेवा करते हैं. यह जो है विग्रह है, यह गुप्त कुंड जिनके द्वारा सुरख्यत है, वो बीरा देवी हैं. पिर जो है तुल्सी सालेगराम विभा आप सब लोग जानते हैं कार्तिक सुकल इकादशी में होता है तो ब्रंदा देवी के पती है सालेगराम जी हो साख्यात विष्णू श्वरूप है तो ये उनका विग्रह है सालेगराम फिर ये मेरे गुरु महराश्री शिवावा दास जी के सेवा विग्रह है, उन्होंने पूरा जीवन इनका सेवा किया, ये राधा कृष्ण के रूप में ब्राजमान है, फिर ये बड़े गिर्धारी एक सादू बृद्ध थे, उन्होंने मुझे सेवा के लिए इन गिर्धारी को बड़े को दिया, फिर ये हमारे गोपा फिर ब्रंदा देवी, और ये योग पीठ का आप दर्शन कर सकते हैं, इसमें राधा कृष्ण है, ललता आज अश्चाखिया, जो गुप्तकुन में मैंने जो बताये न, वो ये सेवा विग्रह है, कमल के उपर जो है, ये ब्राजमान है, ये यहां का प्रतक्यलिला है, ये इतना यहां जिल्नोद्वार हुआ है, और जो आपको इधर जो दर्शन होते हैं, ये है कुंड, तो उस समय इस कुंड में थोड़ा सा पानी था और आगे जो मिट्टी थी, और अब ये पूरा आपको जो जिल्नोद्वार देखाई दे रहा है, ये जो मंदिर बनाया है, य तो मैंने भक्तों के द्वारा क्लेक्शन करके इस मंदिर को निर्वान किया, सबसे पहले ये ही मंदिर बनाया है, अधर ये जो तीन रूम्स हैं, एक स्रंगार घर है, एक थोटी किसें है, हमारे ठाकुर जी का जो रसोई बनता है, एक पुजारी रूम है, तीन जो रूम हम पुजारी रूम है, और ये पूरा परिक्रमा है, मार्जी, दोनों कुल्नों का परिक्रमा है, प्रभजी काफी संदर हो गया, अधर ये इस्थान ये हमारा बढ़ा रसोई घर है, जैसे भंदारा इत्यारी होते हैं, तो हम पूरा स्टॉक रखते हैं इदर, घी, बरतन, सब कुछ इदर है, ये सब ब्रणदा जी का पोसाख है, ये जो है, हमारा अथ्टीक रहे है, इसमें कोई भी आगे विस्त्राम कर सकते हैं, कथा कर सकते हैं, प्रशाद भी ले सकते हैं, ये मेरे गुरु महराज, फिर्शे बाबा माधवदाज जी, जी, ये मेरे गुरु यहां रहे, उन्होंने मुझे शेबा दिया, उन्तालीस साल से मैं शेबा रत हूँ इदर, अपी जानबा नोमी जो गई है ना, चार दिन पहले, उन्तिन पूरा उन्तालीस साल, थर्ड़ी नाइन एड़ से मैं इदर सेबा रत हूँ, ये हमारी भजन कुटीर है, कोई भी सा लड़ी के लड़की आई और अपने हाथ से उन्होंने अपने हाथ से निर्वान किया अन्होंने ये साब मिट्टी की नहीं थे ये गुपतकॉंद है, जो मैंने अभी बताया ना, जो प्रात है सुबह साथ से साड़े आज तक यहां लिला होता है, अच्छा, अच्छा नहीं सकते, क्योंकि हमारे पास उतना पावर नहीं है ना, हम तो काम, क्रोध, लोम, हर जीब के अंदर है, जो कुंड है उसके चारो तरफ इस तरह के चित्रण आपको नजर आ जाएंगे, बहुती खुपसूरत तरीके से इनको बनाया गया है, बहुती खुपसू इस चैनल के माध्यम से आपको संपूर ब्रिजधाम की इस चैनल के माध्यम से आपको संपूर ब्रिजधाम की यातरा करा रहे हैं, आपको बता दें कि हम जल्द ही स्री राम और रमाएंड से जुडए प्राचिन इस्थानों की यातरा शुरू करने वाले हैं और सभी इस्थानों की बिस्तृत जानकारी आपको दिखाने वाले हैं, जिनने शायद आप नहीं जानतें, अगर आप भी कि हमारे साथ यात्रा से जुड़ा रहना चाते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबा लीजिए जिससे आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सकें तो मिलते हैं अगले एपिसूड में जै स्री रादिकिष्णा